वेरी वेल वेलकम, स्वागत है आप सबका मेरे NOLEDGE PROVIDER के इस वीडियो में। और इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि जो यूएस है उसने लॉन्च कर दिए हैं रिसेंटली सिक्स सैटेलाइट्स को। ये जो सिक्स सैटेलाइट्स है ये यूएस ने अभी रिसेंटली लॉन्च क्यों किया है? ये लॉन्च हुआ है एक्चुअली स्पेस एक्स के एक रॉकेट के द्वारा, जिसका नाम है आपका स्पेस एक्स फैल्कन नाइन। अब ये सैटेलाइट्स की लॉन्चिंग यूएस कर क्यों रहा है, इसके पीछे आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी। इसमें दो कंपनी इन्वॉल्व है, एक एसडीए जिसको हम बोलते हैं स्पेस डेवलपमेंट एजेंसी और दूसरा एमडीए जिसको हम बोलते हैं डिफेंस एजेंसी। तो स्पेस एसडीए के लिए लॉन्च किए गए हैं लगभग आपके चार सैटेलाइट्स और एमडीए के लिए लॉन्च किए गए हैं लगभग आपके दो सैटेलाइट्स। अब ये दो सैटेलाइट्स को और ये जो आपके चार, कुल मिला के छह है, इनको लॉन्चिंग क्यों की गई? एक्चुअली यूएस स्पेस में अपना एक नेटवर्क ऑफ सैटेलाइट्स या एक कॉन्स्टिलेशन क्रिएट करना चाह रहा है सैटेलाइट्स का, जिसके ज़रिए वो किसी भी देश से आने वाले बैलिस्टिक मिसाइल्स और हाइपरसोनिक वेपन्स से आने वाले जो खतरे हैं उसको काफ़ी हद तक रिड्यूस करेगा। आप जानते हैं कि जितने भी ट्रेडिशनल बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं और जितने भी हाइपरसोनिक वेपन्स हैं, इनकी रफ्तार जो होती है, अगर स्पीड की बात करें, वो लगभग मैक फाइव या उससे ऊपर की होती है, जिसके वजह से कोई भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम इसको ट्रैक नहीं कर पाता है और ये काफ़ी बड़ा खतरे की वजह है। तो इसी को काफ़ी हद तक रिड्यूस करने के लिए इन सीक्वेंस में कुछ सैटेलाइट्स को लॉन्च किया जा रहा है और इसके तहत अभी सिक्स सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया है। ये सैटेलाइट्स स्पेस में जाके एक नेटवर्क, एक कॉन्स्टिलेशन क्रिएट करेंगे और किसी भी तो एक, एक आपका कॉम्पिटिटर रशिया है और दूसरा उसका चाइना है। तो रशिया ने आप जानते हैं कुछ हाइपरसोनिक मिसाइल्स को डेवलप कर रखा है। ये हाइपरसोनिक मिसाइल्स अगर यूएस की तरफ लॉन्च हो जाए तो यूएस के पास डिफेंस या प्रोटेक्टिव मेजर्स क्या है, तो उसी के तहत ये सिक्स सैटेलाइट्स को लॉन्च कर रहे हैं। ये सिक्स सैटेलाइट्स में कुछ ऐसे सेंसर्स लगे हैं जिसमें एसडीए सेंसर और H B T S S sensor है। एच बी टी एस के फुल फॉर्म की अगर बात करें तो वो है आपका hypersonic ballistic tracking space sensor programme के तहत ये इसको बनाया गया है। ये ट्रैक करेंगे और इसको काफ़ी पहले ये ट्रैक कर लेंगे और इसके ट्रैक करके इसी सिग्नल को ये इंटरसेप्टर को भेज देंगे। इंटरसेप्टर इनको इंटरसेप्ट करने के बाद उस जगह या तो किसी आप के मिसाइल्स को डिप्लॉय कर देंगे या किसी फाइटर प्लेन के द्वारा मिसाइल्स को रिलीज करके इसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा।
जिसके ज़रिए इनको एक डिफेंस मैकेनिज्म मिलेगा। ये लॉन्चिंग काफ़ी समय से चल रही है। यूएस पहले भी 2023 में भी काफ़ी सैटेलाइट्स को लॉन्च कर चुका है, जो इनके इसी स्पेस डेवलपमेंट एजेंसी के प्रोग्राम या फिर आपके आपके जो मिलिट्री डिफेंस एजेंसी के डेवलपमेंट के दौरान किया जा रहा है। और ये अब जानते हैं कि अब जो चौथा वॉर जोन होगा वो स्पेस होगा। चौथा वॉर जोन में ये अपने एक स्पेस फोर्स क्रिएट करना चाह रहे हैं और उसी के पावर को इन्हेंस करने के लिए ये इतने सारे सैटेलाइट्स को लॉन्च कर रहे हैं और इसका एक नेटवर्क या इसका एक कॉन्स्टलेशन क्रिएट करेंगे, जिसके बाद इनके तरफ आ रही कोई भी हाइपरसोनिक वेपन या बैलिस्टिक मिसाइल जो होगी इसको काफ़ी हद तक मिनिमाइज कर देंगे। इसके लिए यूएस ने प्लान किया है लगभग आपके यूएस डॉलर वो इसी स्पेस फोर्स के डेवलपमेंट और उसके इन्हेंसमेंट के लिए किया गया है और इसी के तहत ये इतने सारे सैटेलाइट्स को नेटवर्क वहाँ भेजेंगे, जिसके वजह से इनका एक कॉन्स्टलेशन क्रिएट होगा और ये अपने तरफ आ रही कोई भी मिसाइल को जो कि हाइपरसोनिक हो या फिर बैलिस्टिक मिसाइल हो, वो उसको ये ट्रैक कर पाए और उसके ज़रिए अपने प्रोटेक्शन को और ज़्यादा कैपेबल या उसको और ज़्यादा इंश्योर कर पाए। तो ये सब चीज़ें इसमें देखने को मिलती हैं। तो आप ये जानते हैं कि रशिया और चाइना जो है वो यूएस के लिए सबसे बड़े थ्रेट है और इसी को रिड्यूस करने के लिए ये चीज़ ये किया जा रहा है। और ये 2023 से प्लानिंग चल रही है अभी भी। तो पहले जितने भी सैटेलाइट्स ये लॉन्च कर रहे हैं इनको ये बोलते हैं ट्रैंक जीरो स्पेसक्राफ्ट या सैटेलाइट्स। तो इनकी एक ये लेयर क्रिएट कर देंगे, ये पर्टिकुलर लेयर होगी सैटेलाइट्स की, ये इस जो भी आ रहे मिसाइल्स को ये ट्रैक करेगी और ट्रैक करके सिग्नल्स इस इंटरसेप्टर्स को देगी, तब फिर इसमें जवाबी कार्रवाई होगी। क्योंकि मैक फाइव से जो ऊपर रफ्तार के जितने भी मिसाइल्स हैं उनको किसी भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम से ट्रैक कर पाना लगभग असंभव या नामुमकिन होता है। आप जानते हैं कि एस फोर हंड्रेड जैसे एडवांस मिसाइल डिफेंस सिस्टम है और अमेरिका के पास खुद का पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, लेकिन आप जानते हैं कि जो सुपरसोनिक मिसाइल्स हैं, ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स अब जो डेवलप हो रही है, इनको कोई मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी ट्रैक नहीं कर पाएगी, क्योंकि इनकी रफ्तार इतनी ज़्यादा होती है कि यह पॉसिबल नहीं हो पाता। इस कारण ये ऐसा नेटवर्क क्रिएट कर रहे हैं जिससे ये इंफॉर्मेशन लेंगे कोई भी और उनके तरफ आने वाली जो भी मिसाइल है उसको इसी सैटेलाइट के मदद से ये ट्रैक कर लेंगे और ये ऐसा इंटरसेप्टर्स को सिग्नल देंगे। और ऐसा करने के लिए जिसको एस डी एस सेंसर्स और या फिर आपके बोला जाए H B T S S sensors, इसका फुल फॉर्म है आपके hypersonic ballistic tracking sensor space, जो प्रोग्राम के तहत ये सेंसर्स डेवलप हो रहे हैं, यही सेंसर इसको ट्रैक करेंगे और ट्रैक करके इसकी सिग्नल को भेज देंगे आपके इंटरसेप्टर्स को। तब इंटरसेप्टर से ये सिग्नल रिसीव होगा और फिर दूसरे मिसाइल्स के ज़रिए या फिर जो भी प्लान के ज़रिए इनके तरफ आ रहे थ्रेट को पता चलने पर रिड्यूस कर दिया जाएगा। तो ये अपने एक टाइप से समझ जाइए वार्निंग सिस्टम को और ज़्यादा ट्रैकिंग और वार्निंग सिस्टम की कैपेबिलिटीज़ को और ज़्यादा डेवलप कर रहे हैं। तो होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।